आपको सबसे पहले धन्यवाद देते हैं कि आज मान्य मुक्त मंत्री जी के प्रस्ताव पर आपने मुझे बोलने का मौका दिया और जो मान्य आदरनी नितीश कुमार जी ने जो सवरंद कि रेता है उन्होंने जो प्रस्ताव रखा है उसके हम समर्थन ले अधेक्ष्मोदे आज सब लोग चर्चा कर रहे हैं वादिवाद हो रहा है विश्वास मत और आविशक्ता विश्वास मत की आविशक्ता अखिर क्यों पड़ी इसको समझने के लिए भाजपा का जो कूचक्र है जो भाजपा का जो आविश्वास है उसको समझने की जरूरत ह सब लोगों ने अपनी बात को यहां रखा लेकिन आप देखिएगा जो पूरे देश में जो माहौल है वो क्या है हर राज चले जए जहां विपक्षों की सरकार है या जहां जहां बीजेपी हारती है या बीजेपी जिससे जिससे डरती है वहां यह अपने तीन जमाई आगे कर देते हैं पहला जमाई CBI दूसरा जमाई ED तीसरा जमाई income tax अब यह बात तो साबित हो गया कि जो मानजे मुख्यमंत्री आदर्नी निदितीष कुमार जी ने जो एतिहासिक और एक निडर निरने जो लिया है जो कि देश हित्मे है विहाग के हित्मे है लोग तंत्र को बचाने के लिए है संदिधान को बचाने के लिए आज के माहौल में शायदी ऐसा हिम्मत और दिलेरी कोई दिखाता है और हम तो अपने राष्ट अध्यक्ष आधन्ये लालु जी जो कि हमारे पिता हैं उनको भी धन्यवाद देते हैं कि दोनों नेटाओं ने जो समय के मुताबिक और लोगों के मांग पर कि भाई जितने देश भर में समाजवादी हैं उनको अब एक होना पड़ेगा और लालू जी का तो आप लोग सब लोग जानते कितना भी दबाया गया जुकाने का प्रयास किया गया ज़ाने का प्रयास किया वो कभी भी संप्र बाद विवाद चल रहा है अभी हमको सूचना मिली कि कुछ गोदी पत्रकार मीडिया जो कि दिन राट टीटीम का काम करती है एक पार्टी के लिए उसमें चलाया गया कि भाई तेजश्वी का मॉल है गुडू ग्राम में सेक्टर 71 में बड़ी अच्छी बात है खूब छापा आमारी मॉल से हिलिये ही मत कहीं मत जाईए दिन राट वहीं सोऊचे लेकिन कम से कम जो दीश की सबसे बड़ी जांच अजनसी है दुरबाग देखरेगे कैसा जांच कर लीए जो मेरा ही नहीं जबरत जो है मेरा नाम लिया जा रहा है ओ ओ मॉल का क्या नाम है और बन क्यू आप पैटे नाम है आर्बन क्यूंख हम पता करवा है भाई यह कंपनी का डीटेल निकालो तो जब डीटेल निकला तो पता चला अजनकुमार करके जो कि आपके भीवानी हर्याना के रहने वाले है यह उसमें डारेक्टर है और हम तो पूरी कंपनियों का कागज लेकर नेकर क क्या है अब सीधिया अच्छा है कि वहां पहुच गई है छापे मारी है हमको जो जानकारी मिला है कि स्मॉल का उठाटन या कंपणी का शुबारम जो है एक भाजपा के सांसद ने ही किया आए कि अच्छी बात है तो यह एक नेरेक्टिव पेश किया जा रहा है एक अजन्डा पेश किया जा रहा है मतला मेरे ट्विटर हैंडिल पर भी दिखियेगा मतला बाब भाजपा के साथ रहिएगा हाथ मिला लीजिए तो राजा हरिश्चंद्र बन जाओगे और हाथ नहीं मिला तो ब्रस्टाचारी क्रिमिडल रेपिस्ट और पीछे एदी सीविया इंडव्टैक्स को लगा दिया जाएगा अब आप बताईए कि पूरी तरीके से बेबुनियादारोफ हम लोगों पर लगाया गया है कारेक्टर जो हम लोगों को खड़ाब किया गया है दो हाजार सत्र क्या निकला उस तो बताईए और एक नया चीज आप फिर ले करके आगया है अब यहाया सिटी सी का मामला नौकरी जमीन का मामला आपना गूल गये क्या देश के पहले रेल मंत्री लालु जी है जो गाटे की मुन रेल को मुनासर के रेल में बदलने के चान की है नब्वे का मुनापा लालु जी ने दिया हावड से लेके इंसी आप तक यूनिवर्सिटी इसके लोग जो प्रमुक यूनिवर्सिटी से वो लोग चात्र लोग आए और लालु जी को मैनेजमेंट गुरू के नाम से जाना गया आज देखिए क्या हो रहा है देश में कितना नयाय कर संपत्ति को बेदेगा उस पर कुछ नहीं हो रहा है देखिए हम पे जो है लुकाउट टोटिस लगता हम विजेश जाते हैं हम हनीमून पर गया तो लुकाउट टोटिस लगा हुआ था लेकिन भाईया लालित मोदी जी नीरा मोदी जी विजय माल्या मेहुल चौक्षी नी नीरा मोदी जी कहां गें यह लो मतलब जितना चोर बैमान है जितना देज भर के संपत्ति है उत्ति जिस्वी का है जहीं कहना चाहरे हैं क्या बात है अगर ऐसी बात है तो सब को बराबर बराबर लांड डिस्ट्रिब्यूट कर दीजे पूरे देश की जंता को बराबर कर दीजे दूद का दूद अपादी का पादी हो जाएगा मताब कहां हम लोग जो है लेकर के जा रहे तो उसलिए एक बात को आप लोगों को समझना पड़ेगा क्या हुआ दस लाग करोर रुपया इनके मित्र पूंजी पतियों को माफ कर दिया जाता है लोन करदा माफ कर दि लोग कहा है भईया किसका माफ कौन किया इस पर जाच होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए यह सारी बाते अलग है यह तो सब लोग जानते हैं कि समाज में समानता बड़ावरी शांती भाईचारा और सोहार्द बनाने कि कीमत मेरा परिवार मेरे रिष्टिदार मेरी बहने हम खुद मेरे पिता भुगत रहें लेकिन आप एक बात समझ लीजिए हम लोग समाजवादी लोग हैं और हम लोग समाजवादी राजिती के आंश और वंश हैं आंश और वंश हैं हम लोग डर देवाले लोग नहीं हैं कि आप लोग दर आईएगा और हम लोग डर जाएंगे अरे हम लोग बिहार के लोग है दिल्ली में बेखे वए इन लोगों को बिहार समझ में नहीं आ रहा है यह हम लोगों को अगर धमका करके अगर डराने की कोशिश की जाएगी तो समझ जाएए कि बिहारी जो है डरने वाला नहीं है लोग सवाल पूछते थे लोग पत्रकार पत्रकार हमसे सवाल पूश्टे थे भाई यह कैसे हुआ तो हमने पत्रकार भाईयों को बोला कान पकरके हाथ जो करके जैसे महरास्टा में खेलावा वैसे ब्यार में नहीं हुआ जो जारकर में देखा अन राज्यों में देखा मध्र प्रदेश में देखा क्या देखा हम लोग ने परना प suspects का कि वह जो डरेगा उसको डरा हो अपने जमाईयों से आज जो नहीं दरेगा उसको खड़ी दो तो हम तो धनवाद देरा चाहते हैं आप संजिए कि महारास्ट में जितने पॉलिटिकल लोग है अध्यक्षमौद जितने पॉलिटिकल है यह जहां इस सदन में अध्यक्षमौद है इस सदन में सब लोग जादा तर लोग गरीब परिवा कुन करके आते हैं कोई किसान का बेटा यहां चुन करके आया है को इस कै दो भूअ को पशुब पालत का बेटा चुन कर कहा है पिछ्रा परिवार का अतित मिच्छा पही वार का जिसकी आर्थिक स्थिती ठीक नहीं है और अगर वह रश्टा बेगा तो वहां करोज पती लोग चुन करते के जाते हैं अब पार्लियमें के वहां देवाते रचाते हैं कि अब देख्ष्वादे कि जब बोल यहां बच्छा रहे हैं विस्काव करता है बढ़ियो कि अब देख्ष्वादे हम धन्यवाद देना चाहते हैं सबी सदस्य को सबी सदस्य को कि कितरा भी यहां कोशिश करने का प्रयास किया गया हो अरे भाई हम लोग देख रहे थे ना कि आपके राष्टर द्यक्ष्ट लोग तंत्र की जनिनी में आकर के क्या ब्यान दे रहे थे कि रिजनल्स पार्टी को खतब कर देगे ऑपोजिशन अधिया जा रहा था जंता दल उनाइटेड को तोरने का क्या क्या प्रयास किया जा रहा था समाजवादी राजीति को इस प्रकार से खतम करने का साजिश किया जा रहा था तो हम लोगों कि पास उपाय था कि देश को हम लोग मिटने नहीं देंगे टूटने नहीं देंगे स लोग समाजवादी लोग है मोदे एक ही परिवार के लोग है अरे सुनिये ना सुनिये ना एक ही परिवार के लोग है हमारे पुर्खों का जो विरासत है वो कोई और नहीं ले जाएगा अब जो शोच़ रहे हैं कि हम लोग जो खेड जोते हैं उसके आप लोग जो है ऐसल उगाने का क काम किजेगा जो समाजवादी जो विरास्त है जो हमारे पुड़कों की विरास्त है वो हमारे पास ही रहेगी और किसी के पास नहीं जाने वाले एक बास समझ रहे है अध्याश्मोंदे इपियार भाईजा ध्मकावे से काम ना चले वाला कि बिहार है आप लोग आप लोग आप लोग जो विभाजनकारी लोग है उनको रोके रहे के लिए जो देश में गंगा जमुना तहजीद जो भाइचाना जो भीगारना चाहते थे जो आप लोग समाजिक तनाओ धार्मिक तनाओ जो भीगारना चाहते थे इसको देखते हुए हम लोगों ने सभी प्रीपोल महागणबंदन के अलाइंस के सभी पर्टर चाहिए चीपी आई हो सीपी एम हो माले के लोग हो कॉंग्रेस के लोग हो और हम आरजएडी के सभी लोगों ने निती अब क्या कह रहते है तार किशोर जी बोल रहते है कि रन आउट रन आउट रन आउट हम आप तो खेले नहीं हम तो कई बार खेल के अपना पैर भी तुरवाली मेरा जो लीगामेंट है अंकल का उट उटा है एक बार कोई आउट होता तब दूसरा इनिंग खेलता लेकिन ए क्रिकेटर है और यह जो जोड़ी जो है ना इस धावाल मचाने वाली है कि अब यह दिशने होंगे अब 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 जाई है अब यह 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 इनिंग जो होगी ना नेवर इंडी इनिंग खेला जाएगा सबसे एतिहासिक बताब एक रिकोर्ड बनेगा कि लंबे इनिंग हम लोग का पार्टरशिप जो होगा बिहार के हित में देश के हित में यह लंबा होगा इदे अब कोई रणाउट वाला दे एक बात समझ जाई लेकिन आप लोगो का क्या काम आप लोग क्या कर रहते इतना बढ़िया से इतना बढ़िया तरीका से हमारे अभी वावग विजय चौधरी जी आप लोगों को समझ नहीं आ रहा है तो इसमें कोई क्या कर सकता है और हम लोग आप लोगों को तो आत्म मंठन करने की जरूरत है अभी तक तेहर हूँ नहीं हाँ तक बैद हमने दे लोग वको एक बात हम कहें क्या है अप cosmic उत आजए स्टा रहें कर आपको को दो नहीं है नहीं है काणद ना शूरिए हमार अद हम दो बार उपमुक्त मंत्री बने दो एक बार निर्टा कति पक्ष पांच साल के लिए बने और पूरे देश में महोदे शायदी ऐसा कोई बागिशाली होगा जिसके माता पिता मुक्त मंत्री भी रहे और निता विरोधी दल भी तो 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 आप समझ जाहिए कि हम लो मेरे सख अक्रों जो संदेश की जनता ने अधर्येञ्ये और मानिये मुक्त मंत्री निथीश कुपार जी रहें प्ूरे देश के ओपोजिशन को जेदेका काम किया देश के और लोगों को घ़ेंश्वाज देने का के आदने लालु जी ने जो शाब दिया हम कह सकते हैं कि Western लोगों के लिए बात है कि भाईया जो लोग डड़ेगा वो लोग मड़ेगा जो लोग लड़ेगा वो जीतेगा यह होना वाद क्या है हम लोगों का क्या क्या है हम लोगों का यहीं रच्छा होता है कि भाई बिहार आगे बढ़े तरक्की करे देश आगे बढ़े प्रगति क करें लेकिन आप लोगों का डिजाइन तो सब लोग जानता है क्या-क्या आप लोग जो है रन्नीती बनाते रहते हैं हर जेगा जो है कभजाना है करना है सवहाथ को भिगारना है आप सी भाइचारों को भंग करना है तो उसलिए हम सब लोग एक ही परिवार के लोग है समाजि और आप लोग समझ देए जो भाजपा के कदमों पे कुछलने नहीं देंगे इसको बचाने के लिए हम लोग एक हुए तो उसलिए आप लोग घबराईए बात और हाप लोग क्या क्या टिपनी कर रहे थे छोड़िये हम आपके नेता याली देश की जो प्रधान मंत्री तो हम के उन्होंने क्या बोला था लेखिश कुमार जी अधर्दी नितिश कुमार जी सच्चे समाजवादी निता है कि आप प्रदान मुंत्री के बाद को बारोना मेरी की सुनते हो अभी आए थे यहीं आए थे इस प्रांगन में क्या कहा था विराद्सवा के प्रांगन में कि तरा बिहार का काम करते हैं माने मुक्यमंत्री जी दिम्राथ काम करते हैं आप लोगों को समझना चाहिए जानना चाहिए हम तो उन्हीं के बाद को जो है बताने का काम कर रहे हैं तो आज जब हम सब लोग एक हुए है तो आप लोगों को पीरा क्यों हो रही है असल में आप लोगों को जो पीरा हो रही ह आप दर चुके हैं उसले जमाहि को आगे कर दिया आप लग पीछे हो गए आप लग पीछे हो गए असली पीरा असली आसली असली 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 पीनाव जो है इनकी अस्री पीरा इनकी अस्री पीरा जो है वो डर है 2024 का असल में यह लोग दरते हैं कि अगर हम सब लोग एक जुठ हो जाए तो बिहार से जो संगी लोग है जो बाता के लोग है उनके सफया हो जाएगा पाइगा जो है जाए आए लागे तो आप सब लोग अभेश्मादे आज पाइगा प्लागे इजिए में दर्फिहर के लिद्फिट आज पर सबसूब्स पर अधरेण एदेँ बोल दिये हैं निकाल कर देखे कांग कर देखे कर लोगे कर देखे करनें को देखे कर देखे कर करें हौँ अरे बैठ बेठोब यह एक बुदध अ यह बात सच है कि हमने इन पर आरोप लगाया इन्होंने हम पर आरोप लगाया लेकिन जब आरोप लगा रहे थे तो इसी हाउस में इसी हाउस में आप लोग सब लोग जगवा हैं मानिये मुक्किमंत्री जी ने हमको क्या कर था बाबू बैठ जाओ उसमें यह जो तरीका बाबू बैठ जाओ में अपना पन भी था रिष्टा भी था अधिकार भी था और हम इनकी बात को चुप चाप सुन करके आदेश समझ करके चुप चप हम बैठ भी गयते हैं तो यह तो हम लोगों का पुराना रिष्टा एक बार इनोंने एक बार इनोंने चच्छा की एक भार इनोंने का मुक्मती यह हमारे या लो तो यह किसी से चुपा नहीं है मौदे किसी से चुपा और अध्याग्ज्मादे बढ़ें ह dhok आपके पर दादी है वृत्य न AAA है अधिक्ष मांदे नील सोटें दिवाशक्षा था वे अधिमिंदा ने धे अधिने अरु के ल Тутस्त में है यह लिग काम तो कुछ चिह रेकें ऊठ साल असाल मुद्बा प्रहे चिंदर में उन्होंने कोए काम ने किया विहार के साथ पक्र॥ार्प किया आप जानते हैं जब काम नहीं किया दो करोर रोजगार देंगे पदरा लाग देंगे ये स्मार्चिती बनाएंगे वो करेंगे महेंगाई की मार पाट्रोल डिजर्ट कीबद पढ़ गया तो जो रियल इशू जो है जो जो मेरा जंदा जो है उससे ही लोग ध्यान बढ़काना चाहते हैं हम धनने बाट देना चाहते हैं मुख्यंफ्टी जी का ये कैटी अच्छे सै इन्होंने घोश्णा में बल्कि महण लगाने का काम किया इंद्वने का हों कि 10 लाख द्ढ़क हैं देने लिक्ता मानने मुख्यंद क्या मं का मθ Украї का लेकिन आप अरे बोलने दोना बैठेना वे फाइल निकलवा लेंगे बचिए तो अध्याक्ष मौद है तो असल मुद्दों से को ध्यान बढ़ करना असल मुद्दा क्या है पढ़ाई दवाई कमाई सिचाही सुनवाई और करवाई अब जब लोगों को एक बिहार के लोगों तो कैसे कंट्रोल मेरा करके जनता के लिए काम करते है अब दूसरे तरफ यूँआ है जोश है काम करना चाहता है एक बिहार कुमित जगी है हम लोग नौकरी देना चाहते है तो ही लोग चाहते है कि नहीं देंगे एक बास दो करोर सो छोड़िये ना आठ साल में 16 करोर हो ग जैते है और तो बात है वो मॉड़े आप यह लोग जंगल राद जंगल राज कहते हैं अरे नौकरी कैसे दी जाती है ये मुकम्तरी सिकर के पच्छाला हमार पच्छालभे फिन मोकित लिप कि कैसे रूकर्यां पिजा है अधेफ रापक जाते हैं अधे चुंक्ना ऐर्य हो जिए नहीं देखना आप ता चेह रहा है पर टी अरे अम मिल्साजी नहीं देखना आप ता चेह रहा है पर टी अधर्श्मोड एंग हम एक चीज जानना चाहते हैं बाजपाईयों से संग्यों से पहला कि बाई ऐसा कौन सा ऐसा कौन सा तिलिष्म है इनके पास कि सरकार में इन रहते हैं तो मंगल नाज होता है आउट होता है जंगल नाज होता है कि कौन चाहते हैं कि दो दिन में टीन दीन ने जंगल रह और एक तो आपके नेता बोलेंगे ना कैला लाव ब्याकुले साब आप लोग बेचेंद रहते हैं सब को नेता ही पति-पक्ष बनना है आपको नेता पति-पक्ष बनना है ना अलग खंड में बटे हुए दिख रह यह जब जंगल राज जंगल नाज कहते हैं तो बिहार की आत्मा को गाली देने का काम करते हैं क्या जंगनाज है क्या है जंगनाज है आपके नेता बोल रहें कोई देव उठा बार आप लोग उठके दिए ना इसी का नाम लिए हम किसी के आरोफ लगा कोई अबशाद बोले तो बताऊ पादेश्मादे आप युवाव को दस लाग नौकरी मेलेगी तो जंगल राज हैं मोदे क्या समाज के अंतित पैदान पेखाण जो वेक्ति है उसके लिए काम करेगे तो जंगल राज है क्या जो वंचितों को ना दिलाना वो जंगल राज है क्या क्या सबको शिक्षा सबको समान दिलाना इस जंगल राज है क्या क्या हर गर नल जल पहुँचे हर नल से जल यह जंगल राज है क्या तो मौदे तो आप रख समय क्या मैला मैलाओं को सम्मान जरा खिस्तदारी दिना यह जंगल राज है क्या क्या उनके सुरक्षा के बारे में चिंता करना सुरक्षा देना क्या यह जंगल राज है क्या तो मौदे यह कभीर से लेकर रविदास नानक बो नहीं प्षुतार होंग थो फुले पेडियार अमवेतकर गांधी लोहिया और करपूरी ने ऐसे ही लोक राज की तो कामना की थी जिसको यह संगी लोग जंगल राज बोल करके बिहार के लोगों को जानुवर केते हैं शाइए आप दूष्मन ना आप लोगों में से किसीस है । ना नरेंदर मोदी जी से है ना अमित साजी से हम लोग तो मुद्दे की गड़ाई लड़ना चाहते हैं आधर निकीश कुभार जी का क्या सपना भाई बिहार को पत्रना इनिवर्शिटी का दर्जा आप लोग ने दिलवा पाएं इमांगते रहें कहां थे आप लोग कहां थे बताएं कहां थे तब मुह ने खूल रहा था और यहां चपर चपर कर रहे हैं आप लोग चपर चपर कर रहे हैं और अधेच मोदे यहां जतने महां गड़बंदल के साथी बेखे हैं हम ब्यार को विशेश राज का दर्जा दिलाना चाहते हैं दिलाना और कि नहीं हाई लेकिट कोई काम नहीं मौद एक काम बता दे नहीं लोग जो ब्यार के लिए केवल तंकिया और हरे चियो जनाव में तकोती किया और आप एक बात तो चौदी जी ने ठीकी काना कि आप इनका कौन साथी बचा है पूरा सफाया हो गया बेंदिया का रहेंगे यही होता है जा जादा घमंड में रहिएगा तो यह घमंड टूटता है चक्रा चूर होता है हम बता देना चाहते यह टूट की शुरुवात है अटल भी आरी जी भले अलग विचारधारा दगते थे अलग पाटी था उनका लेकिन आप वेके उस्टमे की राजी ती जब अटल जी विबार हुए जपने डिली खराब था तो राजीव गांदी जी उनको इलाज करवा है विदेश भिजवा कर यह अटल जी ने खुद वीडियो में बोला है कि राजीव जी का फोन आया था अजब अटल भी आरी जी जब थे तो हमारे पिता से भी बड़ा मधूर संबंद था कभी ऐ चिराइंगे मुखमतिजी सब हाथ बताएं ती जानते एक एक चीजव बताएंगे कि कैसे आफ लोग इंकी पार्टी को समाझवादी पार्टी को आप लोग तोरदे का फ्र्यास कर रहर थे अपने जो शजायोगी हैं उनके खिलाफ आप लोग fruit कि और यह है आप लोगों ज कि मुसल्मानों शेजिए उछी भाहरं क्या वजारं करतें किво लोगों यहीं प्राथरा करेंगे नौजवान हों बुजूर्ग हों चाहिए किसी वर्ग से आए समाच से आए हम लोग ए तुजड की बात करते हैं उपर से नीचे सब की बात करते हैं और हम लोग सबस्वाच के लोगों को साथ लेकर के चलने का काम करेंगे कई किसी को तकलीफ नहीं होने देंगे तो एक बात सपस्ट है हम हम लोगों को काम करना है मोदे काम लोग तो काम तो करेंगे ही मौदे लेकिन हमारे पास हम इतना क्या सकते हैं कि आज हम राज और देश के पिहास के एक ऐसे समय पे जहां हमारे पास दो ही option है दो ही option है पहला उधारन क्या है पहला option क्या है आपका पहला विकल्प यह है कि या तो समाजिक तनाव बढ़ते हुए देश का विनाश की ओर जाते देखे या फिर एक दूसरे का हाथ पकर कर गांधी लोहिया जेपी अब बाबा साहब के देश को इस नफरत से बचा ले तो हम पुर्कों को जो चैन था उसको हम लोगों ने का काम किये और हम लोग इसके लिए पतिबद है कहीं भी कुछ भी होगा लेकिन इस देश में अगर आज शांती का महाल अगर क्रियेट किया जाएगा बराने की कोशिश की जाएगी तो किसी दंगाईयों को हम लोग छोड़ने का काम नहीं करेंगे एक एक चीज पर नजर है यह यह महागरबंदन की सरकार तो आप लोग हम तो मौदे अध्यक्ष मौदे हम तो भगवान से भगवान से यह भी प्रात्रा करते है भगवान इन भाजपईयों को सद बुद्धी दिला अगर बुद्धी आ जाएगी तो च सब्सक्राइब करके एक नया भारत का दिर्मान करते है नया बिहार का विष Junior हो एक संकल्प हो जद बिहार को आगे बढ़ाए यह तो पर्दान मति छी अब तक थो डेस तक टो यहार आगे नहीं तो देशची नहीं बडया या नैण आपकर शायोग व्यार अगे मिशुद्रे में रहा नहीं já आपने हमेशा सौन्ड़ा वेवार डियार के लोगों के साथ किया बता हुन म्हुन indra पर चा송 कि आपकेजитक कुछा घंट लूमेंत्य को तो फगने का प्रेश किया जा रहा था पुरा को तो प्रेश सो नजय अग्यार को ण्रेश किया जा रहा तो भी कई बिनुफ। कर दो ये वे में भी कैसे हो गया ऐसे हो गया है कर आप कर आप तरहा कर दो आप फाटम कर रहे हैं हम फटम कर रहे है कि आगे ये लोग क्या क्या दुश्करम करेंगे क्या क्या होने वाला है सब को पता है आज इस्तिती ऐसी हो गई कि बियार के बच्चे से पूछेगा कि बिच्चा बोलेगा कि बीजेपी का फेकर लोग है बीजेपी जब जब हारती है जब जब यह को दधन लगता है तो इन तीनों को आगे करती है यह बच्चा बच्चा जान आगे क्या कहीं लोग करेंगे सब को पता है कोई कोई हमारा एक साथी हमारा एक वरकर समाजवादी विचा धारा को मांडे हो ला एक एक दियार के नागरेक कभी भी जो है इनके मंसुबों को पूरा नहीं होने देगे सब्सक्राइब के लिए जमाई सब का प्रियोग किया इसको कारवाई सब्सक्राइब करें इसको किसी देख होता है अब वह पाते हैं हम सभी यह मानने से दोसों से अपने सभी मानने से दोसों से यह उमीद और आशा और अकांचा रखते हैं और यह मुझे पूरा विश्वास है कि मानने मुख्यमत्री जी सदन की देथा ने जो प्रस्ताव रखा है वो सब प्रस्ताव के पक्ष में रहेंगे और हमारी जीत निशित है देश के लिए कुछ भी करना पड़े हम लोग सब लोग आगे पर करके इस देश की सेवा बिहार की सेवा में लगाएंगे जय हिन जय बिहार मैं लिए सबस्क्राइब